और चलिए अब बात करते हैं खबर के असर की। तो एक बार फिर से फर्स्ट इंडिया न्यूज की मुहिम रंग लाई। चाइनीज मांझे के खिलाफ प्रसारित की गई खबरों के बाद जिम्मेदारों की नींद टूटी है और यही वजह है कि अब जयपुर कमिश्नरेट ने ऑपरेशन मांझा शुरू किया है। ऑपरेशन के तहत परकोटे के तमाम थाना अधिकारियों को अपने अपने इलाकों में पतंग विक्रेताओं की दुकानों पर सर्च ऑपरेशन चलाने के आदेश दिए हैं। डी सी पी नॉर्थ सत्येंद्र सिंह की माने तो इस बार चाइनीज मांझा मिलने पर जब्ती के साथ साथ व्यापारी की गिरफ्तारी के आदेश भी दे दिए गए हैं। सत्येंद्र सिंह से खास बातचीत की हमारे सहयोगी सत्यनारायण शर्मा ने।
नववर्ष की पूर्व संध्या की सुरक्षा के बाद में अब jaipur police का दूसरा टास्क है चाइनीज मांझा। क्योंकि चाइनीज मांझा हर सकरात से पहले कई लोगों की जिंदगियां लील चुका होता है और कई परिंदे जो बेजुबान परिंदे आसमान में विचरण करते हैं वो भी अपनी जान खो बैठते हैं। लेकिन इस बार jaipur police ने एक अनूठा प्रयोग किया है और ऑपरेशन चलाया जा रहा है, ऑपरेशन मांझा। चाइनीज मांझा यानी कि मौत के डोर के खिलाफ ये ऑपरेशन चलाया जा रहा है और डी सी पी नॉर्थ सत्येंद्र सिंह ने आदेश जारी करके तमाम थानाधिकारियों को आदेश दिए हैं कि सर्च ऑपरेशन चलाया जाए और दुकानदार के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। खुद शनिवार को सत्येंद्र सिंह जी यहाँ आए हुए हैं और खुद यहाँ बैठे हैं और पूरी फाइल बना रहे हैं कि किस प्रकार से कार्रवाई की जाए, किस प्रकार से इस पूरी जो योजना है उसको अमल में लाया जाएगा। उनसे बात करेंगे। सर, जानना चाहेंगे, आज आपने आदेश दिए हैं, क्या कुछ आदेश है?
प्लास्टिक से बने हुए पक्के धागे और इसी प्रकार अन्य जो सिंथेटिक पदार्थ, लोहे के पाउडर और धातु मिश्रित कोटेड जो धागे हैं, उनके पतंग के उपयोग से जनहानि होने के अंदेशा रहता है, साथ ही पक्षियों को भी बहुत नुकसान होता है। तो इन सबको रोकने के लिए हमने पूर्व में धारा एक सौ चौवालीस के तहत आदेश प्रसारित कर रखे हैं। उन आदेशों के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए हम आज से इस संबंध में एक ऑपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं जो पूरे चार दीवारी क्षेत्र में रहेगा, क्योंकि जयपुर में विशेष रूप से इस पतंगबाजी के उपयोग और खरीद बिक्री का केंद्र चार दीवारी में ही है। यहाँ विशेष रूप तौर पर इन पर कार्रवाई कराएंगे और पूरी सख्ती से प्रभावी कार्रवाई कराते हुए हम पूरी कोशिश करेंगे कि इस तरह का धागा मार्केट में नहीं बिके और ना उपयोग में लिया जाए।
सर, एक ऑपरेशन मांझा नाम दिया गया है पूरे ऑपरेशन को, चौदह तारीख सकरात तक चलेगा, इसके पीछे क्या कारण रहा सर?
आम आदमी इस इस तरह के जो धागे हैं उसको मांझे के नाम से ही जानता है, उससे सुलभ रूप से वो समझ जाए, इसके संदर्भ के लिए हमने इसको मांझा नाम दिया है और ऑपरेशन मांझा सफल रहेगा, इसमें हम सभी से सहयोग की अपेक्षा करते हैं।
तो ये थे सत्येंद्र सिंह जी, डी सी पी नॉर्थ, जिनके इलाके में पूरे परकोटा आता है। इनका साफ कहना है कि आज से ये ऑपरेशन शुरू हो गया है, ऑपरेशन मांझा इस पूरे ऑपरेशन को नाम दिया गया है। दुकानों पर दबिश दी जाएगी, पतंग विक्रेताओं से अपील की जाएगी। साथ साथ हम बताते हैं आपको कि लेटर भी जारी कर दिया गया है, इनकी तरफ से एक लेटर है वो जारी हुआ है, उसके अंदर साफ लिखा गया है कि चाइनीज मांझा कोई दुकानदार अगर बेचता हुआ पाया गया तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। साथ साथ इन्होंने अपील भी जारी की है मार्केट के अंदर की दुकानदारों से कि वो अपनी दुकानों के अंदर चाइनीज मांझा ना रखें। ये अपील कारगर साबित होगी। उम्मीद करते हैं jaipur police का ये ऑपरेशन जो है काफ़ी कारगर साबित होगा।
कैमरा पर्सन सुरेंद्र के साथ Satyanarayan Sharma, first India news, Jaipur.
और चलिए अब रुक करते हैं अगली खबर का। जयपुर के जौहरियों के करीब नब्बे साल पुराने संगठन ज्वेलर्स एसोसिएशन के rough and cut stone show का आयोजन हुआ। केवल अपने सदस्यों के लिए आयोजित ज्वेलर्स एसोसिएशन के इस शो का शुभारंभ जयपुर के आदर्श नगर विधायक रफीक रफीक खान ने किया। इस पर एक खास रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।